प्यारी बच्चों आज हम समय का सदुपयोग गध्याश एवं निबंद पर चर्चा करेंगे यह निबंद कक्षा 6 से 12 के विध्यारतियों के लिए हैं तो चलिए शुरू करते हैं समय का सदुपयोग निबंद समय का सदुपयोग करना ही सफलता की कुणजी है जो व्यक्ति समय को बरबाद करता है, समय उसको बरबाद करके छोड़ता है समय को व्यर्थ गवाने वाले खुद अपने पैरों पर कुलहाडी मारते हैं कुछ लोग आज नहीं कल से, कल नहीं परसों से, करते करते कुछ नहीं कर पाते और सफलता का कोई मौका नहीं पाते किसी भी व्यक्ति की सफलता की कहानी यहीं से शुरू होती है जब वह आज के काम को कल पर टालना शुरू करता है हमें उन आदतों पर लगाम लगानी चाहिए जिनमें हमारा कीमती समय योही बेकार चला जाता है समय का सदुपयोग तथा परबंधन करके हम नय केवल अपनी इच्छाएं पूरी कर सकते हैं बलकि अपने शोक, मनोरंजन, आदी के लिए भी समय निकाल सकते हैं समय की कीमत समझने वाले ही अपने अच्छे भविश्य का निर्मान कर सकते हैं सही समय पर सही काम करने वाले ही सफल होते हैं काम को सही समय पर करने से आत्म विश्वास में व्रिधी होती है कारिय शमता भी बढ़ती है आज का काम आज ही करो, कल पर मत टालो समय हाथ से निकल जाने पर केवल पच्चतावा रह जाता है कहते हैं देर आए दुरुस्त आए जब जागो तब ही सवेरा जो बीत गया उसे भूल जाओ कोई भी शुब काम करने के लिए आज और अब से अच्छा समय नहीं कभी नहीं हमारे वरतमान में किये गए कारियों से ही हमारे कल या भविश्य का निर्मान होता है समय की महता सब के लिए बराबर होती है लेकिन छातरों के लिए वह और भी महतुपोर्ण है क्योंकि सफलता की आधार शिला छातर जीवन में ही पड़ती है किसी विद्वान ने कहा है समय और सेहत की कीमत उसके खो जाने के बाद ही जान पड़ती है इसलिए सही और सही तरीके से काम करके ही हम सफल हो सकते हैं कभी-कभी हम समय और उर्जा उन छोटे-छोटे कामों पर अधिक लगा देते हैं जिनकी आवशकता नहीं होती इससे जरूरी काम या तो छुट जाते हैं या जल्दबाजी में किये जाते हैं और उनका परिणाम अच्छा नहीं होता दुनिया की सारी दोलत खर्च करके भी बीते हुए समय को नहीं खरीदा खरीद सकते इसलिए समय का सदुपयोग करें छात्र अपनी छुट्टियों की भी सही योजना बनाएं लंबी छुट्टियों में व्यक्तित्व विकास के कोर्स करें जैसे कम्प्यूटर, स्विमिंग, रित्य सीखना, अपेक्षाकरत कठीन परतीत होने वाले विश्यों की त्यारी करना, दस्तकारी, विदेशी भाषा सीखना आदि, हारुशन बेहद कीमती है, उसे बेकार ना करें तो प्यारे बच्चों, यह था निबंद समय का सद उप्योग, इसे अपनी नोट बुक में नोट कीजिए और अपनी शिक्षिका से चेक कर आई